Hello friends, तो कैसे आप सब, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने भाई के चैनल linux kings में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम एक सिक्योर चैट सर्वर को कैसे क्रिएट कर सकते हैं हमारे रेड हैट लाइनक्स में। तो अब बात आती है कि हम इसको क्यों कॉन्फ़िगर करते हैं अपने रेड हैट वगैरह में। तो जो ये क्रिमिनल्स होते हैं, बड़े बड़े हैकर्स होते हैं, ये कभी भी व्हाट्सएप, मैसेंजर इन सब का यूज़ नहीं लेते हैं, क्योंकि इनको पता है इन सब पर सरकार की नज़र होती है, इनको यूज़ करते ही आसानी से पकड़े जा सकते हैं। तो इसलिए भूल के भी ऐसी गलती कभी नहीं करते हैं, इन सभी को यूज़ नहीं लेते हैं, ऐसी बातें इन पे नहीं करते हैं, इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कभी ऐसी बातें नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये अपने ही एक चैट सर्वर क्रिएट करते हैं। तो आज हम भी कुछ एक ऐसा ही चैट सर्वर क्रिएट करने वाले हैं जो कि बहुत हद तक सिक्योर है, और जैसे ही हम उस चैट सर्वर से निकलते हैं उसका पूरा डाटा क्लियर हो जाता है, उसके बाद में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता है हमें कहीं भी। तो जब तक हम बात करेंगे बस जब तक ही वो हमें सारी बात उस पर मिलेगी रिकॉर्ड, उसके बाद में जैसे ही हम सब लॉग आउट या फिर किक आउट जैसे जो भी होंगे ना, उसके बाद हमें उसका कुछ भी रिकॉर्ड नहीं मिलने वाला है। अगर हमें कोई ट्रैक कर सकता है तो वो सिर्फ लॉगिन के टाइम ही ट्रेस कर सकता है, उसके बाद में उसका कोई चांस नहीं है कि कोई हमें ट्रैक कर सकता है, ठीक है। लॉगिन के टाइम या फिर बात करते टाइम ही ट्रैक कर सकता है। जैसे ही हम बाहर निकलते हैं लॉग आउट करके, उसके बाद में हमें कोई ट्रेस नहीं कर सकता है। तो आज हम एक ऐसा ही सिक्योर चैट सर्वर क्रिएट करने वाले हैं टेलनेट के थ्रू। मैंने एक टेलनेट पर पहले वीडियो बनाई है, तो आप पहले टेलनेट को इंस्टॉल करना देख लें कि कैसे इंस्टॉल करते हैं। उसके बाद एकदम ईजी है, आराम से कर पाओगे, एक ही कमांड मारनी पड़ती है। उसके बाद में हमारा ये चैट सर्वर के रूप में चेंज हो जाता है। तो उसके लिए हमें कमांड क्या मारनी पड़ती है, nc space -l, और हम यहाँ पे कोई भी एक जो हम यूज नहीं कर रहे वो पोर्ट डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे यूज ले लेता हूँ 4444 और मैं यहाँ पे एंटर प्रेस कर दूंगा, ठीक है। तो हमने एक सिक्योर चैट सर्वर बना लिया है। तो अब मैं <clears throat> मेरे विंडोज़ पे जाता हूँ। सॉरी, पहले मैं इसकी आईपी चेक कर लेता हूँ, इसकी आईपी क्या है, ताकि आप डाउट में ना रहो कि मैंने कैसे क्या कर दिया। मुझे पता है इसकी आईपी 1.5 है, लेकिन आपको मैं दिखा देता हूँ क्या दिक्कत आ रही है। एक मिनट और, कॉन्फिग आईपी चेक करने के लिए if config होता है, इतना तो आपको पता ही होगा। तो यहाँ पे देख लो 1.5 ही है, 192.168.1.5, ठीक है। तो अब मैं यहाँ से ये NC space -l और यहाँ से 4444 पोर्ट को कर लेंगे हम यहाँ पे कॉन्फ़िग। तो मैं यहाँ पे एंटर प्रेस कर देता हूँ और मैं चलता हूँ यहाँ से मेरे विंडो पे, ठीक है। विंडो में मैंने टेलनेट कॉन्फ़िग कर रखा है पहले से ही। अगर आपको नहीं आता तो मैं आपको वीडियो एक है जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, मैंने पहले बना दी एक टेलनेट पे वीडियो, तो आप वो देख लें, उसके बाद ये सब कुछ करें। अगर आप सीधा ये चैट सर्वर क्रिएट करेंगे तो नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। तो इसलिए आपको वो पहले वाली वीडियो देखनी बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप उस वीडियो को देख लें, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। तो मैं यहाँ से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पे डाल दूंगा टेलनेट 192.168.1.5 और यहाँ पे पोर्ट डाल दूंगा। ओके, तो हम आ गए एक चैट सर्वर पे। तो मैं इसको थोड़ा छोटा सा कर लेता हूँ और जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ लिखूंगा हेलो, तो आप देख सकते हैं वो सीधा मेरे विंडो में ना टाइप होके सीधा लाइनक्स पे टाइप हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से एक हम सिक्योर चैट सर्वर को बना सकते हैं। मैं टाइप मेरे विंडोज में कर रहा हूँ, लेकिन ये टाइप कहाँ पे हो रहा है, मेरे लाइनक्स में टाइप हो रहा है सब कुछ सीधा। हमें विंडो में ये दिखाई नहीं देगा कि हम क्या टाइप कर रहे हैं। जो अगला मैसेज टाइप करेगा ना अपने लाइनक्स में, वो मुझे इसमें दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे एक बार और टाइप कर देता हूँ कुछ भी, how are you, कुछ भी यार, जो भी टाइप हो गया जानो दो यार, एंटर प्रेस कर देता हूँ। यहाँ पे आपको टाइप कर देता हूँ how are you, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है। तो अब चलो बारी आती है कि हम अपने लाइनक्स से ट्राई करके देखें। तो अब मैं मेरे लाइनक्स को ऊपर कर लेता हूँ यहाँ पे, और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ जैसे कि hey hi I am fine। तो आप देख सकते हैं ये मेरे विंडोज़ में आ रहा है। तो कुछ इस तरह से चैट सर्वर हमारा काम करता है। अगर अब हमें कोई पकड़ना चाहे तो पकड़ सकता है, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ से लॉग आउट हो जाऊंगा उसके बाद मेरे को कोई नहीं पकड़ सकता। और जो ये मैंने चैट की है ये भी यहाँ पे सेव नहीं होने वाली है, ये आपको लॉग आउट होने के बाद में कहीं भी नहीं मिलेगी, इसका रिकॉर्ड हमें कभी कहीं भी नहीं मिलेगा, ढूंढेंगे तो भी नहीं मिलेगा। तो कुछ इस तरह से हमारा सिक्योर चैट सर्वर काम करता है टेलनेट पे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इस वीडियो में आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं, या फिर आपको और भी कोई दिक्कत है तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको किसी चीज़ पे वीडियो चाहिए है, आपको समझ नहीं आ रहा तो मेरे को बता दें, मैं उस पर वीडियो निकालने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।